नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नौटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल अधिकतर लोग हर मौसम में गेहू की बनी हुई रोटी ही खाते हैं परन्तु क्या आप जानते हैं कि सर्दियों में बाजरे की रोटी हमें गेहू की रोटी के मुकाबले कई गुना ज़्यादा फाइदे देती हैं बाजरे की रोटी में प्रोटीन, आईरन, आवशक्त, पोशक्त, तक तोव भरपूर मातरा में पाए जाते हैं सर्दे में इसका सेवन करने से शरीर को बहुत फाइदे मिलते हैं बाजरे की रोटी शाकारी लोगों के लिए यह मास, अंडे से कई गुना ज़्यादा ताकदोर अनाज माना जाता है बाजरे में चावल और गेहू से अधिक उड़्या होती हैं बाजरे के सेवन से खुदय, बाचन, हड़िया, बाल, तोचा स्वस्तरेती हैं और कोलिस्ट्रोल, डाइबर्टीज, अस्तमा, एनिमिया के अलावा कैंसर जैसे गंबी रोख से भी शरीर को बचाता है बाजरे का लोग कई तरह से सेवन करते हैं परुन्तु बाजरे की बनी हुई हर चीज हमेशा गरम ही खाए, थंडी नहीं सर्दियों के मौसम में जो लोग नियमित रूप से बाजरे की रोटी खाते हैं उन्हें पाचन से जूड़ी कब्ज जैसी समस्या नहीं होती है क्योंकि इसमें फाइबर होता है, जो पाचन तंतर को मजबूती करता है उमीद करता हूँ दोस्तों, आपको हमारी यह जानकारी पसंद आयो होगी यदि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आती है, तो क्रूपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करे ताकि वह भी इस जानकारी का लाब उटा सके यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते हैं तो अपनी किम्ती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद कि अपनी करना चाहते हैं